Hello friends, welcome to my girlfriend episode 12। तो लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि चेशन शोरो से डील साइन कराता है। तो शोरो कहती है, इस डील में तो ये लिखा है कि अगर मैं ये डील साइन करूंगी तो मुझे ट्वेंटी थाउजेंड युआन हाफ ईयर तक मिलते रहेंगे, मैं ये डील साइन जरूर करूंगी। तो वो डील साइन करते समय एक सेकंड भी नहीं लगाती है। इधर सासा की फ्रेंड कहती है, तुम्हारा फ्रेंड चैंजा तो एक रिच फैमिली से है। सासा कहती है, नहीं। तो उसकी फ्रेंड कहती है, क्या तुमने पोस्ट नहीं देखी इंटरनेट पर? इसका खुलासा करने वाला बॉय उसकी यूनिवर्सिटी का क्लासमेट है और उसने अब्रॉड से स्टडी की है। तो सासा उस पोस्ट को देखकर शौक रह जाती है और अपनी फ्रेंड से कहती है, क्या तुम मुझे ये वेबसाइट सेंड कर सकती हो? तो उसकी फ्रेंड उसको सेंड कर देती है। आगे सासा शोरू से पूछती है, तुम आज रात फ्री हो? शोरू कहती है, मैं चेंजा के साथ डिनर पर जा रही हूँ, क्या तुम भी चलोगी? वेल आगे तीनों डिनर पर आते हैं तो सासा सोचती है, अगर ये रिच फैमिली से है तो ये इतने सस्ते कपड़े क्यों पहनता है, इतना स्पाइसी फूड क्यों खाता है? तो शोरो कहती है, मैंने और चैनजा ने एक सीपी डील साइन की है, हमें जल्द ही एक बड़ी रकम मिलेगी। तो सासा कहती है, ये तो बहुत खुशी की बात है। वेल वो लोग सेलिब्रेट करते हैं। आगे सासा शोरो से कहती है, क्या तुम्हें लगता है कि चैनजा एक रिच फैमिली का सन है? शोरो कहती है, नहीं, मुझे ऐसा नहीं लगता, क्योंकि रिच बॉय डील साइन क्यों करेगा, और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि वो हमें अपना फ्रेंड्स क्यों बनाएगा। इस दुनिया में बहुत सारे अमीर लोग हैं, लेकिन मुझे आज तक एक भी नहीं मिला है। शोरो कहती है, चैनजा ने मेरी बहुत हेल्प की है, जब मुझे अमाउंट मिल जाएगी तो मैं उसे एक गिफ्ट देना चाहती हूँ। सासा कहती है, गुड। तो शोरो कहती है, मुझे लगता है कि मैं उसे एक कॉन्सर्ट टिकट गिफ्ट करूँ। तो सासा कहती है, हाँ ये अच्छा रहेगा। आगे शोरो चीशिन के घर आती है और कहती है, मैंने कुछ फ्रूट्स खरीदे हैं, मैं अपने रूम में जा रही थी। वेल मैंने तुम्हारे रूम की लाइट खुली देखी तो मैं यहाँ पर तुम्हें फ्रूट्स देने भी आ गई हूँ, हम नेबर्स हैं। चीशिन कहता है, अब तुम जाओ। तो शोरो कहती है, तुम्हारे पास कॉन्सर्ट की टू टिकट्स हैं। चीशिन कहता है, तुम्हें किसने बताया? शोरो कहती है, मुझे चैनजा से पता चला है। चीशिन कहता है, तुम्हें गलत पता चला है, मेरे पास कोई टिकट्स नहीं है। तो शोरो उसके रूम में टिकट्स देख लेती है। आगे शोरो चीशिन को मनाने की कोशिश करती है उस टिकट्स के लिए। चीशिन कहता है, नहीं, मैं ये टिकट्स तुम्हें नहीं दूंगा। शोरू कहती है, तुम मुझसे इसके पैसे ले लो, तुम मुझे इसका प्राइस बताओ। तो चीशिन उसको बताता है टू थाउजेंड युआन। तो शोरू कहती है, तुम बहुत बुरे हो, ये बहुत ज्यादा है। चीशिन कहता है, ठीक है, मैं ये तुम्हें टिकट्स नहीं दूंगा। तो शोरू कहती है, तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? तो चीशिन कहता है, तुम्हारे रवैये को देखकर मैं ये टिकट्स तुम्हें फाइव थाउजेंड युआन में दूंगा। तो शोरू कहती है, फाइव थाउजेंड युआन तो बहुत ज्यादा है। तो चीशिन कहता है, फिर ये टिकट्स तुम मत खरीदो।
वेल शोरो फाइव थाउज़ेंड युआन में मान जाती है और कहती है, ठीक है, तुम मेरे लिए टिकट्स रखना। चीशिन कहता है, कल दोपहर तक का टाइम है तुम्हारे पास। तो शोरो कहती है, डील एक्सेप्ट, और अपने फ्रूट्स भी वापस ले जाती है। आगे शोरो सासा को चीशिन के बारे में बताती है कि वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, उसने फाइव थाउज़ेंड युआन कहे हैं। तो सासा कहती है, उसने गुस्से में मना कर दिया होगा। शोरो कहती है, वो मुझे बलि का बकरा बनाना चाहता है। शोरू कहती है, सासा तुम बताओ मैं क्या करूं? तो सासा कहती है, तुम अभी सो जाओ और मुझे भी सोने दो, कल मुझे एक बिजनेस ट्रिप के लिए जाना है। नेक्स्ट मॉर्निंग शोरो के लिए टिकट्स किसी ने भिजवाई होते हैं और वो टिकट्स देखकर खुश हो जाती है। इधर चीशिन शोरो का वेट करता है कि कब वो उससे टिकट्स लेने के लिए आए, बट उसे तो ऑलरेडी टिकट्स मिल चुकी है। तो इधर शोरो ड्रेस सेलेक्ट कर रही होती है जाने के लिए। आगे चैंजा और शोरो कॉन्सर्ट में आ जाते हैं और चीशिन भी उसके कॉन्सर्ट में आता है। वेल, वो शोरो की सीट पर ही बैठ जाता है। तो शोरो कहती है, तुम भी यहाँ पर आ गए। आगे वो तीनों एक साथ कॉन्सर्ट एंजॉय करते हैं। आगे शोरो घर आती है और अपनी सोल के साथ में कुछ टाइम स्पेंड करती है। वेल, आगे चीशिन अपने अपार्टमेंट में आता है तो उसकी रूफटॉप से पानी बरसने लगता है और बोर्डिंग शोरो को आवाज लगाता है, लेकिन शोरो उसकी आवाज नहीं सुनती है। तो चीशिन उसके रूम में आ जाता है और उसके बाथरूम का पाइप टूट गया होता है। तो चीशिन उसको रिपेयर करता है। वेल, शोरो उसको सॉरी कहती है। तो शोरो कहती है, मुझे सच में नहीं पता था कि मेरे बाथरूम का पाइप टूट गया है। आगे चीशिन शोरो को अपना रूम दिखाता है जो पानी से पूरा भर गया होता है और उसके रूम में रिवर बन गई होती है। चीशिन शोरो से कहता है, तुम्हारा थैंक्स, अब तुम मेरे रूम में बोटिंग कर सकती हो। और ये सीन काफी फनी होता है। वेल, चीशिन शोरो के रूम में एडजस्ट करता है और शोरो उसके रूम की सफाई करती है और परेशान होती है और उसे पूरी रात चीशिन के रूम को साफ करना होता है। नेक्स्ट मॉर्निंग चीशिन उठता है और शोरो को पागल हुलिये में बैठा हुआ देखता है। चीशिन उससे पूछता है, क्या तुम पूरी रात सोई नहीं? शोरो कहती है, ये सब तुम्हारी गलती है। चीशिन कहता है, अभी तुम्हारा काम खत्म नहीं हुआ है, तुम्हें मेरी बेडशीट और ब्लैंकेट को भी धोना होगा, कुछ देर रेस्ट कर लो ताकि तुम्हें एनर्जी मिल जाए। आगे चैन चीशिन को एक क्लाइंट से मिलवाने के लिए मिंजू के कैफे लाता है। वेल, वहाँ शोरो भी आती है। चैन चैन कहता है, शोरो तुम भी चीशिन की हेल्प करो। वेल, शोरो उन दोनों को देखती है। चीशिन उस मैन से कहता है, तुम हमारी प्रोग्राम के लिए फिट नहीं हो। तो वो मैन कहता है, मुझे एक मेल लीड की जरूरत है अपने शो के लिए जो ठीक मेरे सामने है। और चीशिन और शोरो उसकी बात सुनकर शौक रह जाते हैं। सो ये एपिसोड यहीं पे एंड हो जाता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस करिए।